अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha Medical Education. आज इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं femoral triangle, ठीक है। लोअर लिम्ब जो है हमारे पास, उसका जो थाई है उसके फ्रंट पे ये ट्रायंगल प्रेजेंट होती है जिसको हम बोलते हैं femoral triangle, ठीक है। सबसे पहले हम इसकी देखेंगे लोकेशन, then उसकी boundaries, floor, roof and contents. सबसे पहले अगर लोकेशन की बात करें तो ये क्या होती है, ट्रायंगुलर डिप्रेशन है जो कि हमारे पास front of the upper one third of the thigh के प्रेजेंट होता है, मीन फ्रंट पे प्रेजेंट होता है, immediately below the inguinal ligament. जो इंग्वाइनल लिगामेंट है उसके just below upper one third of thigh के फ्रंट पर एक ट्रायंगुलर डिप्रेशन है जिसको हम बोलते हैं femoral triangle. सबसे पहले हमें जो हमारे पास इंग्वाइनल लिगामेंट है उसका पता होना चाहिए, ये कौन सा लिगामेंट है जो हमारे पास एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से लेकर प्यूबिक ट्यूबरकल तक एक्सटेंड करता है, ठीक है, जिसको मैंने ए एस आई एस लिखा है, एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। और प्यूबिक ट्यूबरकल के दरमियान ये जो ग्रीन कलर का है हमारे पास क्या है, इंग्वाइनल लिगामेंट, उसके उसके just below upper one third of thigh पर उसके फ्रंट पे एक ट्रायंगल है जिसको हम बोलते हैं femoral triangle, ठीक है। सो ये एक ट्रायंगुलर शेप है। इसकी हमारे पास अगर boundaries की बात करें तो क्या होगी, एक बेस होगी, एक अपेक्स होगी और इसकी लैटरल और मीडियल बाउंड्री होगी, ठीक है। अगर हम इसकी लैटरल बाउंड्री की बात करें तो हमारे पास जो medial border of sartorius muscle है वो इसकी लैटरल बाउंड्री बनाता है, ठीक है। ये हमारे पास राइट साइड की थाई है, ठीक है, राइट लेग की हमारे पास ये थाई है, उसका अपर वन थर्ड पोर्शन है जिसमें हमने ये क्या बनाई हुई है, femoral triangle, ठीक है। सो ये उसका लेटरल साइड होगा और ये उसका मीडियल साइड। सो जो लेटरल बाउंड्री है इस ट्रायंगल की वो कौन बना रहा है, medial border of the sartorius. Sartorius हमारे पास एक लॉन्ग मसल होता है जो ओब्लिकली प्रेजेंट है। सो उसका जो मीडियल बॉर्डर है वो बना रहा है इसकी लैटरल बाउंड्री। और अगर इसकी मीडियल बाउंड्री की बात करें तो वो कौन बनाता है, medial border of adductor longus. Mean medial border ही, वैसे तो अगर हम देखते तो लैटरल बॉर्डर बनाता है अडक्टर लॉन्गस का इसकी मीडियल बाउंड्री, बट क्या है कि जो हमारे पास अडक्टर लॉन्गस मसल है वो उसके फ्लोर में चला जाता है, मीन इनसाइड हो जाता है, इनवर्ड चला जाता है, जिसकी वजह से इसका मीडियल बॉर्डर ही मीडियल बाउंड्री बनाता है femoral triangle की, ठीक है। मीन लैटरल हो या मीडियल हो, दोनों मीडियल मीडियल बॉर्डर ही आएंगे सार्टोरियस का और अडक्टर लॉन्गस का, ठीक है। ये दो मसल्स इन्वॉल्व हो गए इसकी बाउंड्री में। अगर इसकी बेस की बात करें तो इंग्वाइनल लिगामेंट इसकी बेस बनाता है। अगर इसकी अपेक्स की बात करें तो अपेक्स कैसे होती है, अपेक्स डायरेक्टेड डाउनवर्ड होती है, ठीक है। ये ट्रायंगल हमारे पास इस तरह से प्रेजेंट है ना, ठीक है। सो इसकी अपेक्स होगी डायरेक्टेड डाउनवर्ड और अपेक्स कैसे बनेगी, where medial and lateral boundaries cross, mean जहाँ पर मीडियल और लैटरल boundaries क्रॉस करती हैं तो वहाँ पर क्या बन जाती है, अपेक्स बन जाती है। मीन सार्टोरियस और अडक्टर लॉन्गस ने जहाँ पर क्रॉस किया।
अगर फ्लोर की बात करें तो इस ट्रायंगल के फ्लोर में कौन कौन से मसल आते हैं? अडक्टर लोंगस, मैंने पहले बताया कि अडक्टर लोंगस इनवर्ड हो जाता है, इसके फ्लोर में चला जाता है, ठीक है। सबसे पहले आ गया adductor longus, then pectineus. Medial side पे ये दो चीज़ें हैं, ठीक है। एक तो हो गया अडक्टर लोंगस, साथ ही क्या होगा, ये वाला मसल पेक्टीनियस हो जाएगा, ठीक है। ये मीडियल फ्लोर, मीडियल साइड होगी फ्लोर की। लैटरल बात करें तो psoas major and the iliacus, यहाँ पर होगा सॉस मेजर, उसके बाद है इलियाकस मसल। मीन ये फोर मसल जो हैं ये क्या बना रहे हैं हमारे पास, femoral triangle की फ्लोर बना रहे हैं, ठीक है। अडक्टर लोंगस, then पेक्टीनियस, उसके बाद सॉस मेजर एंड इलियाकस। हमने फ्लोर को भी मीडियल लैटरल बना दिया ना, उसकी डिवीजन कर दी है। अगर इसकी रूफ की बात करें तो रूफ में हमारे पास क्या होता है, स्किन होता है, superficial fascia and deep fascia. सबसे बाहर वाली साइड पे होगी स्किन, उसके अंदर जाएं तो क्या होगा, स्किन सुपरफिशियल फेशिया, और उसके बाद होगा deep fascia with saphenous opening and cribriform fascia. Saphenous opening mean यहाँ जहाँ से हमारे पास जो फिमोरल वेन होती है उसकी सेफनस वेन निकल रही होती है, उसकी ब्रांच होती है, वहाँ पर एक ओपनिंग बन जाती है, ठीक है, उसको बोलते हैं सेफ सेफनस ओपनिंग। और वहाँ पर जो फेशिया होता है उसको बोलते हैं क्रिब्रिफॉर्म फेशिया, ठीक है, deep fascia with cribriform fascia. अब ये कुछ मैंने कंटेंट्स लिखे हैं जो सुपरफिशियल फेशिया के अंदर प्रेजेंट होते हैं। क्या है कि जो रूफ है हमारे पास femoral triangle की, उसकी स्किन के बाद जो सुपरफिशियल फेशिया है उसके अंदर से भी कुछ कंटेंट्स पास करते हैं, ठीक है। वो क्या है, सुपरफिशियल इंग्वाइनल लिम्फ नोड्स हैं, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास femoral branch of genitofemoral nerve है, superficial branch of femoral artery, branch of ilio inguinal nerve, ठीक है। ये चार चीज़ें सुपरफिशियल फेशिया के अंदर भी प्रेजेंट होती हैं। नेम आप देखें तो ज़्यादा सुपरफिशियल आ रहा है, superficial inguinal lymph nodes, superficial branch of femoral artery, femoral branch of genitofemoral nerve and branch of ilio inguinal nerve. ये चार कंटेंट सुपरफिशियल फेशिया के अंदर प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट हम इस ट्रायंगल के कंटेंट्स की बात करें, ये डायग्राम जो है मैंने कंटेंट्स के लिए ड्रॉ की है, ठीक है। मीन इस ट्रायंगल femoral triangle के अंदर कौन कौन सी चीज़ें प्रेजेंट हैं। सबसे पहले हम देखेंगे femoral nerve, femoral artery and its branches, femoral vein and its tributaries, deep inguinal lymph nodes. ये कौन से थे? Superficial, superficial inguinal lymph nodes जो सुपरफिशियल फेशिया के अंदर प्रेजेंट थे। बट जो डीपली इस femoral triangle के अंदर होंगे वो कौन से होंगे? डीप इंग्वाइनल लिम्फ नोड्स। उसके बाद है lateral cutaneous nerve of thigh, ठीक है, ये है lateral cutaneous nerve of thigh, femoral branch of genitofemoral nerve, nerve to pectineus arise from the femoral nerve just above the inguinal ligament. अब इन सारे कंटेंट्स को हम इस डायग्राम में देखते हैं।
सबसे पहले है femoral nerve. ये जो मैंने ब्लैक में ड्रॉ की है ये है femoral nerve. ये होगी हमारे पास मीडियल साइड, ये है हमारे पास लेटरल साइड और ये है मीडियल साइड, ठीक है। सो ये जो मैंने ब्लैक कलर में ड्रॉ किया है ये है हमारे पास femoral nerve, ये रेड में है femoral artery और ये ब्लू कलर की है हमारे पास फिमोरल वेन। इसकी सीक्वेंस कैसे होगी? एन ए वी, मीन पहले नर्व है, अगर लेटरल टू मीडियल बात करें पहले नर्व है, देन आर्टरी है एंड then when है। मीन सबसे लेटरल कौन प्रेजेंट है? femoral nerve, ठीक है। देन आती है femoral artery और उसके बाद फिमोरल वेन। मीन नर्व और वेन के दरमियान में हमारे पास femoral artery प्रेजेंट है, ठीक है। एन ए वी सीक्वेंस है अगर हम लेटरल टू मीडियल स्टडी करें, ठीक है। ये तीन चीज़ें हो गई, ये वाली femoral nerve, femoral artery, femoral vein. Next है हमारे पास डीप इंग्वाइनल लिम्फ नोड्स। ये हमारे पास deep inguinal lymph nodes. Next video में हम लोग femoral sheath और femoral canal पढ़ेंगे, जिसमें क्या है कि ये तीनों चीज़ों को, इन स्ट्रक्चर्स को कौन पकड़ के रखता है? हमारे पास femoral sheath होती है, ठीक है। इसके साथ होती है femoral canal, ठीक। Lateral cutaneous nerve of thigh, ठीक है, this is the lateral cutaneous nerve of thigh. उसके बाद है femoral branch of genitofemoral nerve. Nerve to pectineus arises from the femoral nerve just above the inguinal ligament. इस बात का क्या मतलब है कि femoral nerve जो है उसकी एक ब्रांच होती है, ठीक है, जिसका नाम क्या है? नर्व टू पेक्टिनियस। ये कब अराइज होती है? इंग्वाइनल लिगामेंट्स के, इंग्वाइनल लिगामेंट से पहले ही अराइज हो जाती है, मीन यहाँ से ये अराइज होगी, ठीक है। अगर ये कंटिन्यूशन इस तरह से हमारे पास क्या है, femoral nerve है, तो उसके इंग्वाइनल लिगामेंट से पहले ही नर्व टू पेक्टिनियस अराइज होगी femoral nerve से, ठीक है। ये थे हमारे पास contents of the femoral triangle. If you understand this video so please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.